नमस्कार स्टूडेंट, मैं Mahabir sir green star channel से फिर आपके सामने लेकर आया हूँ एक और अच्छी सी वीडियो। आज की जो वीडियो है ये plus one class political science lesson है फिफ्थ, नाम है अधिकार। पहले हमने क्वेश्चन किया था अधिकारों का अर्थ, परिभाषा और इसकी विशेषता। सेकंड क्वेश्चन बनता है अधिकारों के प्रकार बताएं। शुरू करते हैं आज की वीडियो, कहीं मत जाइएगा। सबसे पहला प्रकार है प्राकृतिक अधिकार। प्राकृतिक अधिकार के अंदर क्या बताएंगे आप कि वे अधिकार जो मनुष्य को प्रकृति की ओर से प्राप्त होते हैं प्राकृ-, प्राकृतिक अधिकार कहलाते हैं। इस अधिकार का समर्थन होब्स, लॉक, रूसो ने किया है। लॉक के अनुसार मनुष्य को प्राकृतिक अवस्था में तीन अधिकार प्राप्त थे, जीवन का, संपत्ति का और स्वतंत्रता का अधिकार। ये अधिकार व्यक्ति को प्राकृतिक रूप से प्राप्त होते हैं। इन अधिकारों को छीना नहीं जा सकता। इन अधिकारों की प्राप्ति के लिए राज्य की आवश्यकता नहीं है, किंतु आज के युग में इन अधिकारों की कोई उपयोगिता नहीं है, क्योंकि अधिकार व्यक्ति को राज्य में ही प्राप्त होते हैं, राज्य से बाहर नहीं। अब चलते हैं सेकंड प्रकार पर, नैतिक अधिकार। इसके अंदर क्या बताएंगे स्टूडेंट आप कि ऐसे अधिकार जिनके पीछे राज्य या कानून का दबाव नहीं होता, वो नैतिक अधिकार कहलाते हैं। नैतिक होने के कारण इन्हें स्वीकार किया जाता है। सामाजिक मान्यता के कारण इन अधिकारों को मान्यता प्रदान की जाती है। नैतिक अधिकार से अभिप्राय उन अधिकारों से है जो व्यक्ति की नैतिक भावनाओं से जुड़े होते हैं। इन्हें कानूनी मान्यता नहीं होती, इसलिए इन्हें तोड़ने वाले को कोई दंड नहीं दिया जा सकता। जैसे यदि बच्चे माता-पिता की सेवा नहीं करते तो उन्हें इसके लिए कानूनी रूप से दंडित नहीं किया जा सकता। लास्ट प्रकार है कानूनी अधिकार कि कानूनी अधिकार वे अधिकार कहलाते हैं जिन्हें राज्य या कानून की मान्यता प्राप्त होती है।
कानून में इन अधिकारों का वर्णन किया जा गया होता है। ये बाध्यकारी रूप से लागू किए जाते हैं। यदि व्यक्ति इन अधिकारों का उल्लंघन करता है तो उसे कानून द्वारा दंड दिया जाता है। कानूनी अधिकार में निम्नलिखित अधिकार को शामिल किया गया है। एक है मौलिक अधिकार, सेकंड सामाजिक, थर्ड राजनीतिक अधिकार, लास्ट है आर्थिक अधिकार। तो मौलिक अधिकारों में क्या है कि छह मौलिक अधिकार दिए गए हैं हमारे संविधान में। पहला है समानता का अधिकार, ये चौदह से अठारह अनुच्छेद तक है। दूसरा है स्वतंत्रता का अधिकार, ये उन्नीस अनुच्छेद से लेकर बाईस अनुच्छेद तक है। तीसरा शोषण के विरुद्ध अधिकार, ये तेईस से चौबीस अनुच्छेद तक इसका वर्णन है। फिर चौथा है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, ये पच्चीस से अट्ठाईस। पांचवा सांस्कृतिक व शिक्षा संबंधी अधिकार उनतीस से तीस। और आखिरी है संवैधानिक उपचारों का अधिकार अनुच्छेद बत्तीस अकेला। इसके बाद आते हैं सामाजिक अधिकार, वो क्या है? पहला है जीवन का अधिकार, दूसरा विचार व भाषण की स्वतंत्रता का अधिकार। अगर ये अकेला क्वेश्चन पूछ ले आपसे स्टूडेंट की सामाजिक अधिकारों के बारे में बताएँ तो आप ये पॉइंट नहीं, इसकी व्याख्या भी करोगे। जैसे जीवन का अधिकार है, इसके अंदर लिख दोगे कि संविधान के अंदर हर मनुष्य को जीवन का अधिकार दिया गया है, अनुच्छेद इक्कीस में कहा गया इसका वर्णन, ठीक है ना। ऐसे ऐसे मतलब कि इसकी थोड़ी बहुत व्याख्या लिख दोगे आप। तो थर्ड है स्वतंत्रता का अधिकार, चौथा भ्रमण का अधिकार, भ्रमण यानी घूमने फिरने का अधिकार, पांचवा सभा बुलाने का अधिकार, छठा समुदाय का अधिकार, फिर शिक्षा का अधिकार, परिवार का अधिकार, धर्म का अधिकार यानी कोई भी धर्म अपनाने का अधिकार, किसी भी धर्म का पालन करने का अधिकार। लास्ट है संपत्ति का अधिकार। ये सामाजिक अधिकार खत्म होते हैं, फिर चलते हैं राजनीतिक अधिकार। इसमें क्या बताओगे आप कि मताधिकार यानी वोट देने का अधिकार, चुनाव लड़ने का अधिकार, सरकारी पद प्राप्त करने का अधिकार, राजनीतिक दल बनाने का अधिकार, कानून के सामने समानता का अधिकार, प्रार्थना पत्र भेजने का अधिकार और आलोचना करने का अधिकार। आखिरी है आर्थिक अधिकार। इसमें क्या बताओगे? काम का अधिकार, मजदूरी प्राप्त करने का अधिकार, संपत्ति का अधिकार, अवकाश का अधिकार, सामाजिक सुरक्षा का अधिकार और काम के निश्चित समय का अधिकार। ये सेकंड क्वेश्चन अधिकारों के प्रकार यहीं समाप्त होते हैं। मुझे आशा है कि आपको मेरा ये क्वेश्चन समझ आ गया होगा। अगर किसी भी पॉइंट के अंदर डाउट लगता है तो आप कमेंट कर कर मेरे से पूछ सकते हैं। कल मिलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन अधिकारों की आवश्यकता या महत्व के बारे में। जय हिंद, जय भारत।